हेलो स्ट्वेंट्स वेल्कम बैक टू माई चैन आज हम लोग आपकी वॉक्षेट नंबर 20 करने वाले हैं जो आपकी विज्ञान की हिंदी मीडियम की वक्षिट है बच्चो यह सभी बच्चे ध्यान से देखें हिंदी मीडियम की जो भी बच्चे इंग्लीस मीडियम से वह इंग्लियम वाली वक्षिट करेंगे वह भी अप्लोड कर दिए तो सभी बच्चे सेवंध क्लास के अपने अपनी नोट्बुक निकालेंगे सब्जेक्ट लिखेंगे बच्चो अपना साइन्स आपकी सेवंध है वक्षिट का नंबर बच्चो आपका 20 है डेट आपकी 23 से अपकी वक्षिट है टॉपिक आप लिखोगे जरूर पाधपो में पोश्चन इसमें आएगा आपने क्या सीखा इसमें दिया गया है सभी जीवों को खादे की अवसकता होती है जिसका उप्योग वे अपनी व्रधी एवं सरीर के रख रखाओं के लिए तथा आवश्यक उ प्रापति के लिए अब इसमें दिएक हरे पाधप परकास संसलेसन प्रकम द्वारा अपना खादे स्वे संसलेसिच करते हैं जो हरे ओध्य होते हैं वो क्या करते हैं अपना जो भोजन है खुझ बनाते हैं इसे पहले भी हमने पढ़ाता है क्या करते हैं à अपने खाद दे संस्लेशन के लिए बड़े होएंगे परकास संस्लेशन के लिए किसकी जरुत पड़ती है हम लोग ने पढ़ाता क्लोरोफिल कार्बन डाइक्साइड जल एंड सूरे के परकास यह बहुत जरूरी होता है ठीक है कार्बोहाइड़ेट जैसे जटिल रसायनिक परकास संसलेशन के उत्पाद हैं किसके उत्पाद हैं परकास संसलेशन के प्रकार में क्लोरोफिल की सायता से पत्तियों द्वारा सोर उर्जा का चैयन किया जाता है ठीक है परकास संसलेशन में उत्पादित ऑक्सीजन का उप्योग भी सभी जीवोद्वारा उनकी उत्तर जीविका के लिए oxygen का उपयोग हलाकि plant जो होते हैं वो क्या करते हैं oxygen release करते हैं जो आप लोग लेते हो कवक अपना portion मरत एवं घटी जेव परदार्तों से प्राप्त करते हैं किस्ते देखो कवक के वारे हैं हमने परता हो कुछ पादब अन्य सभी जीव अपने पोशन है तो दूसरे चीव वह पर क्या रहते निर्भर रहते जैसे क्या नामे सक्छक विशमपोसी यह दो ऐसे हैं जो क्या दूसरों पे निर्वार रहते हैं खुद अपना खाना नहीं बनाते हैं ठीकिए अब इसके इसके कोस्तिन उद्धारन है किसका अमरर बेल वच्चों किसका उध्हारन है सभी बच्चे बताएंगे यह बच्चों एक परजीवी का उध्हार एं किसका परजीवी का ठीके बच्चों किसका उधाराने परजीवी का फर्ष्ट होगे सेकिंड परकास अंसलेशन के लिए क्या उसक होता है ठीके बच्चों आप सबको पताओगा परकास अंसलेशन कैसे होता है ठीके काफी बच्चों ने पढ़ा भी होगा इसमें प्रकास अंस्लेशन के लिए तो देखो आपकी वर्कषिट में भी दिया था कि प्रकास अंस्लेशन के लिए क्या अवशक होता है देखो क्लोरी ऋबर करमाइः अप सूरे का परकास ठीक है आप लोग लिखेंगे इसमें क्लोरोफिल कार्बन डाइकसाइड जल और सूरे के परकास ठीक है देखो रूरोफिल एक कार्बन डाइकसाइड जल सूरे का परकास ठीके बच्चो यह आपका और परकास अंसलेशन में उतपादित क्या होती है बच्चो अक्सिजन उतपादित होती है जो आप लोग लेते हो ठीके आपका यहां पे अक्सिजन आ जायेगा ठीके बच्चो तो यह कितनी EGC वरक्षिट सी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आई होगी ठीक है बच्चो तो यह थी आपकी पूरी वरक्षिट अब अगर आप लोग देखिए जो पुराने बच्चे हैं जानते मेरी चैनल पे कमडिशन चला है जिसमें आप लोग गिफ्ट भी जीश सकते हों जैसे मैं आपको बताया तो मेरे दूसरा चैनल है विलोग का जिसका नाम है सुजिस सिंग ठीक है वो मैंने उसका लिंक मैंने डिस्क्रिशन में दिया गया है ठीक है उस पर आप जाकर उसे सस्क्राइब और ब तो सभी बच्चे उसमें पाटिसिपेट करेंगें आपको कुछ नहीं करना सिर्फ कमेंट करना है ठीक है मनलो इतने सारे बच्चा नों कमेंट करें उसमें सेलेक्ट वही बच्चा को जो डेली मेरी आप से वक्षोट जैंच जैभार